नमस्कार, एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। बॉलीवुड फिल्मों में यूँ तो कई ऐसे विलन अभिनेता रहे हैं, लेकिन एक ऐसा अभिनेता जो स्क्रीन पर विलन की गैंग में एक शख्स बार बार नज़र आता था और वो कोई नहीं बल्कि मैक मोहन साहब ही थे। मैक मोहन साहब ने इंडस्ट्री के हर बड़े स्टार के साथ स्क्रीन शेयर की थी। हालांकि मैक मोहन साहब को उनके असली नाम से कम और सांभा के नाम से ज़्यादा पहचाना जाता है।
कितना इनाम रखे हैं सरकार हम पर?
पूरे पचास हजार।
फिल्म शोले में सांभा का किरदार निभाने वाले मैक मोहन साहब को आज भी कोई नहीं भूल पाया। और इनका जन्म 1938 में Karachi में हुआ था और इन्होंने कई फिल्मों में काम किया, लेकिन उन्हें असली पहचान फिल्म शोले में सांभा का रोल प्ले करके मिली। और मैक मोहन साहब रिश्ते में एक्ट्रेस रवीना टंडन के मामा लगते हैं। और लगभग तीन घंटे की फिल्म शोले में सांभा यानी मैक मोहन साहब ने सिर्फ एक ही संवाद बोला है और वो है पूरे पचास हज़ार।
पूरे पचास हजार।
आपको यह जानकर हैरानी होगी कि इस फिल्म के छोटे से डायलॉग की शूटिंग करने के लिए मैक मोहन साहब को मुम्बई से बेंगलुरू 27 बार जाना पड़ा था। शुरुआत में फिल्म में उनका किरदार थोड़ा लंबा था, लेकिन फिल्म के एडिटिंग होने के बाद सिर्फ तीन शब्द ही बचे और वो डायलॉग था पूरे पचास हज़ार। जी हाँ दोस्तों, मैक मोहन साहब ने फिल्म शोले को एडिट होने के बाद जब देखा तो वह बहुत निराश हुए थे। और एक इंटरव्यू में उन्होंने बताया था कि जब मैंने फिल्म को देखा तो मैं रोने लगा था और मैं सीधे डायरेक्टर रमेश सिप्पी के पास गया और उनसे बोला कि मेरा इतना थोड़ा सा रोल भी क्यों रखा, आप चाहते तो इसे भी हटा ही देते। इस पर उन्होंने मुझसे कहा कि अगर यह फिल्म हिट हुई तो दुनिया तुम्हें सांभा के नाम से जानेगी, और हुआ भी ऐसा ही। और दोस्तों, मैक मोहन साहब के पिता भारत में ब्रिटिश आर्मी में कर्नल थे और 1940 में उनका ट्रांसफ़र Karachi से लखनऊ हो गया था। और मैक मोहन साहब ने अपनी पढ़ाई यहीं से पूरी की और उनको बचपन से क्रिकेट का शौक़ था और वो एक क्रिकेटर बनना चाहते थे। उन्होंने उत्तर प्रदेश के क्रिकेट टीम के लिए भी खेला था और उन्नीस सौ बावन में मुम्बई आ गए। यहाँ आने के बाद जब उन्होंने रंगमंच देखा तो एक्टिंग में उनकी रुचि बढ़ गई और शबाना आज़मी की माँ शौकत कैफ़ी को उन दिनों एक नाटक के लिए दुबले पतले शख्स की ज़रूरत थी और मैक मोहन साहब के किसी दोस्त ने उन्हें इसके बारे में बताया और उन्हें पैसों की ज़रूरत थी। वो शौकत के पास नाटक में काम मांगने पहुंच गए और यहीं से उनका एक्टिंग करियर शुरू हुआ। और दोस्तों 1964 में उन्होंने फिल्म हकीकत से डेब्यू किया था और 46 साल के करियर में उन्होंने करीब 175 फिल्मों में काम किया। उन्होंने अमिताभ बच्चन, धर्मेंद्र, विनोद खन्ना, शत्रुघ्न सिन्हा, शशि कपूर, ऋषि कपूर, सुनील दत्त, राजेंद्र कुमार, मिथुन चक्रवर्ती, मनोज कुमार, जितेंद्र जैसे सुपरस्टार के साथ स्क्रीन शेयर की। उन्होंने एक आयुर्वेदिक डॉक्टर मिनी से शादी की थी और उनके तीन बच्चे विनती, विक्रांत और मंजरी हैं। और मंजरी पेशे से फिल्म निर्माता और निर्देशक हैं। और दोस्तों 2010 में जब मैक मोहन साहब फिल्म अतिथि तुम कब जाओगे की शूटिंग कर रहे थे तभी उनकी तबीयत खराब हो गई थी। उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया था और जहां डॉक्टरों ने बताया कि उनके फेफड़े में ट्यूमर है। इसके बाद उनका लंबा इलाज चला, लेकिन 10 मई 2010 को उन्होंने दुनिया से अलविदा कह दिया।
भले ही शोले फिल्म का सांभा आज हमारे बीच नहीं है, लेकिन उन्होंने शोले में जो डायलॉग बोले हैं पूरे पचास हज़ार, इस डायलॉग को हम लोग कभी नहीं भूल पाएंगे। यूँ तो उन्होंने शोले फिल्म के साथ और ऐसे बहुत सारे फिल्में हैं जिनमें काम किए हैं, उन्हें भी हम लोग चाह कर भी नहीं भूल पाएंगे। तो हम लोगों की तरफ से मैक मोहन साहब को भावपूर्ण श्रद्धांजलि, और वे जहाँ भी रहें खुश रहें आबाद रहें, हम लोगों की यही दुआ है। तो और ऐसे ही जानकारी के लिए अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ दोस्तों हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you दोस्तों हमारी वीडियो वॉचिंग करने के लिए।